वेल्कम स्टुडेंट्स, आज हम पढ़ेंगे इंजन क्या होता है और इंजन किस तरह से कार्य करता है, इंजन किते प्रकार के होते हैं, इसके बारे में जानेंगे, तो देखते हैं इंजन क्या है इंजन एक ऐसी डिवाइस है जो हिट एनर्जी को मेकेनिकल एनर्जी में कर्णवर्ट करता है इंजन के टाइप्स के बारे में जानते हैं इंजन कित्ते पकार के होते हैं तो देखते हैं ताइप्स आफ इंजन इंजन मुख्य रूप से टारंविक रूप से दो करकार के हमने जाना आए पैदा है एक्स्टरनल कमबस्टन इंजन एक्स्टरनल कमबस्टन इंजन और दूसरा होता है इंटर्नल कमबस्टन इंजन तो देखते हैं एक्स्टरनल कमबस्टन इंजन और दूसरा होता है इंटर्नल कमबस्टन इंजन तो एक्स्टरनल कमबस्टन इंजन को दो भागों में डिवाइड किया गया पहला है इस्टिम इंजन पहला इस्टिम इंजन और दूसरा होता है तर्वाइन इंजन एक्स्टरनल इंजन को दो भागों में डिवाइड किया गया इस्टिम इंजन और दूसरा तर्वाइन इंजन एक्स्टरनल इंजन को दो भागों में डिवाइड किया गया पहला होता है इस्पार्क इंशन इंजन और दुसरा होता है कॉम्प्रेशन इग्नीशन इंजन इसपार्क इग्नीशन इंजन को पुना दो भागों में डिवाइट गया दो भागों में पहला होता है रेशी प्रोकेटिंग इंजन और दुसरा होता है रोट्री इंजन इसपार्क इग्नीशन इंजन को दो भागों में बना रेशी प्रोकेटिंग इंजन और दुसरा होता है रोट्री इंजन रेशी प्रोकेटिंग इंजन को फिर दो भागों में किवाइट किया गया है प्रोकेटिंग इंजन और दुसरा होता है तू इस्ट्रोकेटिंग इंजन उसके बाद कॉंप्रेशन इग्नीशन जो होता है यह दो प्रकाश से होता है और इस्ट्रोक इंजन और पूसरा होता है तू इस्ट्रोक इंजन इस प्रकार से इंजन के निम में लिखिद प्रकार की यह इंजन सो होते हैं प्रकार कोließiti थो प्रकार किशण इंजन दूसरा इंटैनल कम्बस्ट इंजन जो के दो वागों में दिवाइड किया गया इस्ट्रीन इंजन और दूसरा अर्ट इवागों में दिवाइड किया गया इंजन और दुटरा होता है compression ignition इंजन फिर spark ignition को दो भागों में डिवाइट किया गया रेशी प्रोकेटिंग इंजन और रोटरी इंजन रेशी प्रोकेटिंग इंजन फिर दो भागों पर डिवाइट गया इंजन को दो भागों में डिवाइट क्या हिया और इस पकार से इंजनों को इंजन के पकार से हैं अब देखते हैं कि external compression engine क्या होता है external combustion engine एक ऐसा इंजन होता है जिसमें इंधन को इंजन के बहार जलाया जाता है वही नाम से इस पास्ट होता है कि external मतलब बहार combustion मतलब जलाना इंजन के बहार ही इंगन को जलाकर हिट एनरजी से मेकेनिकल एनरजी में परिवर्टिव करता है यह दिवाइज तो देखते हैं यह कि प्रकार से कार्यों करता है इस external combustion engine में एक बाइलर का प्रियोग किया गया इस बाइलर में पानी फिलब कर दिया जाता है और एक ट्यूड के माध्यां से इंजर के साथ कनेक्ट कर दिया जाता है और इस बाइलर के नीचे फ्यूल के हुप में कोईला का प्रियोग किया जाता है कोईला को यहां पार बाइलर के नीचे दान किया जाता है जो जलता है और उसमा उत्पन करता है उसमा के द्वारा जो पानी होता है यह पानी उबनने लगता है और बनने के दावरान यहां पार बनता है और बहुत ट्यूब के माध्यम से प्रेसर के साथ में इंजन में प्रॉइड किया जाता है और यह जो स्टीम होता है यह स्टीम इस इंजन में लगे हो जो पिश्टन होता है उस पिश्टन के उपर में प्रेसर बनाता है तो जैसे प्रेसर बनाता है तो प्रेसर के दवरां ये पिश्टन सिलेंडर के अंदर रन करना चालू कर देता है और कनेक्टिंग रावे के माज़म से जो पावर होती है वो क्रेंग साथ तक ट्रांसपर होती है और क्रेंग साथ स प्राइविल तक या पावर ट्रांसफर की जाती है तो ये इस प्रकाव से एक्स्टरनल कंबसर इंजन का उप्योग होता है जिसमें एक बाइडर का प्रियोग किया जाता है तो हम एक कर दते है कि एक्स्टरनल कंबसर इंजन होता है जितने हुन 설 किया जाता है और उर παउमार का व्र कर डाइडर का बाएड़ कॉल में इंजन के बाहर ची जाता है और खुल के एडर के को निकराशने को दाघ आ जाता है अब second engine होता है internal combustion engine, तो कारंभी गूसे काई जो इंजन प्रियोग किया गया जब disinfection jugar ऐसके द गरन जब इंजन प्रियोग के गया। तो कारंभी क्रूस से किसा हbach जिसमें इंजलेंगर के अंदर ही उसका धढ़ सेंकर किया जाता है तो इस प्रकार के चंदर के कि अंदर किश्ण लगा होता है यहां इस इंजन में दो बालों प्रेयों के जाते हैं एक इनलेट वालो और दुटरा एक जाश्ट वालो इस इंजन में एधी इजन है एक इन्जक्टर का प्रियोग किया जाता है और यहां इजन के इंजन की बाद कर चानी होता है कि यहां इल्ग को किल रुप में तोड़कर जो कॉंप्रेस की वे जी चार्ड होता है उसको पर उसके उपर डिजल का छिड़काउग किया जाता है और वहां पर डिजल ब्लाश्ट होता है तो यह वरकिंग इसके हम समझते हैं कि इस पर यह टीडीशी टॉप पॉइंट जोता है सिलेंडर का जहां तक पिस्टांग मूख करता है तो वह पॉइंट कहलाता है एकी डिजी और बॉ्टक में भी डीजी पॉइंट होगा होता है इसको बॉट्बेस कुलते हैं यह वह टीडीशी से बॉट्जंगी पर जिस चरम बुंदु तक आकर तक मूधु करता है उस प उपायंट को वो सिलेंडर के व्षण होता है वो टीषित से बीडी से बीदि से टीडी सी की वर रं करते रहता है कुछ हवा से अंदर दाखिल होती है होता है तो यहां पर एक श्टो स्ट्रो कंपृन होने होता है जिसे हम बोलते हैं सक्साइश्टो इसके बाद सेंड इस्टो कुषटा है कंप्रेस्टो की रूप में पूसीन में होता है और पिष्टन से पीडि सी की वो और जो सफसेन स्टोक के दवरान जो बरावबा चार्ज होता है सुद्ध हवा के रूप में उसी समय इंजक्टिस के द्वारा डीजल को कणों के रूप में तोड़कर हवारों के साथ में उस लालतप्त हवा पर छिड़क दिया जाता है तो वह 557 बलाश्ट होता है। और बहुत जोर से धमाका होता है कि इसे हम पावर एक स्ट्रोग आते हैं। तो यहां पर हम कमज रहे हैं इंटर्नल कमबस्टन इंजन, तो हमने इसमें यह देखा कि इंजन के अंदर ही डीजल का छिड़काव करके इसका दहन किया जाता है, इसलिए हम इसे कहते हैं इंटर्नल कमबस्टन इंजन, मतलब इंजन के अंदर ही इंटर्नल अंदर ही इंदर क कंबॉर्षन किने इंजन का च्रान को शोंगता है इसलिए इंजन इंजल क करते हैं इंटेर नलि रिभा प्रतेकोंचोड होता है जिसको एक्षांट इस कि मां ढूता हैडां ज्राफ प्रत прим आंड़क तर्चा नहींल और दहन का गारिसंदर का यसे इस द होता है और ऑगरफम के दवारा सीजेंडर के स्नावराइब वो गैसे उस एक्जास्ट वालों की ओपन होने से चिलेंडर के बाहर निकल जाती है तो यह इस पतार संटर्ब कमशन खार् गिरेंग की लिए कारे करता है का प्रियोंग किया जाता है और इंधन को इंजन के बाहर इसका धन किया जाता है इस प्रकार की इंजन को हम बोलते हैं अब इसे इंजन में का जो द्धान होता है इंजन के अंदर ही किया जाता है इसलिए हम इसे इंटर्नल इंजन काते हैं अब हमने देखाता है जब फ्रकास पढ़ेते तो external इंजन, stream इंजन भी कहलाता है, stream इंजन हम इसको external इंजन को ही कहते हैं, उसका कारण ही होता है कि एक बाइलर में पानी में फिलब कर दिया जाता है, जो जो पानी पानी जो उभर कर सुर्ट इसकी बंगता है इस सिंग प्रेशर से कर्ए ऑम इसी करते हैं इसवे इस इनदेन को सिटीम इंजन भी कहा जाता है कि other कि कि सके अलवा इंजन को और भी अलग-अलग तरीके थिसे perfection किया जैसे इस रोक के अधार में देखा इस रोक कि अधार Winter पर दोप्रकार की इंजन्स प्रयोग किए गए फोरिष्ट्रोपी इंजन और टुश्टो इंजन फ्यूल के अधार फर क्लासिपकेशन कें रेन जन का तो पेट्रों लेन और डेजेल कि कुलिंग के आधार पर फिट इस एता दो प्रकार का कि एन शोते हैं ए एक उस्टम वाटर कुलिंग और four couldn't फाटर कुल्ड ने और दुसरा होता है एयर कुल्ड ओंगर और विलीबल्ट के नुसहाब देखते है इसट इम जण और रर्डेवल इंजन का इस प्रकार पर इधि इंजन के डिजाइन में और इंजन में लगे होई वालो के आधार पर इंजन में लगे हेड के आधार पर भी क्लासिफिकेशन किया गया है तो इंजन में लगेवी वालों के आधार पर ये चार पकार की इंजन्स होते हैं, L टाइप हेड वाल इंजन, L टाइप आई हेड टाइप इंजन, F टाइप हेड इंजन और L हेड टाइप इंजन्स, ये इस प्रकार से वालों के आधार पर ये चार पकार की इंजन्स होते हैं तो अलग-अलग तरीके से अलग-अलग प्रकार के इंजन से क्लासिफिकेशन किया गया है तो इस प्रकार से हमें आद्धे का इंजन क्या होता है, किस प्रकार की डिवाइस है इंडियन कितने प्रकार के होते हैं इंडियनों का कितने प्रकार से क्लासिफिकेशन किया गया है इसके बारे में जाना थेंक्यू